इस वीडियो में हम बात करेंगे rules of a network जैसे कि मैंने आपको last video में बताया था जिसमें मैंने discuss किया है आपके साथ में elements of a network जिसमें event, activity and dummy इन तीनों के बारे में बताया था इसमें हम बात करेंगे rules of a network and errors of a network ठीक है मतला आपका start and final event तो कोई भी network है उसके अंदर सिर्फ एक ही start और एक ही finish event होगा numbers of arrow is same as number of activities जितनी भी arrows आपकी represent करेंगी उतनी ही होगी जितनी arrow है उतनी activity होगे आपकी ठीक है no event can occur twice कोई भी event दो बार नहीं होगा time flow from left to right in the network length of the arrow does not represent any magnitude arrows should not cross into each other and if they do one breeze over the other यह उसकी तरह हो जाएगा जैसे कि network में होता है ना electrical जो हम circuit बनाते हैं तो circuit के अंदर resistance है A से B फिर C से C इस तरीके से और फिर वापिस हम उसके उपर से एक और arrow लेके जा रहे हैं तो हम थोड़ा सा semi circle type से बनाते है ना उस जो भी line बनती है resistance जो connect होता है उसके उपर से लास्ट वीडियो में भी बताया था कि कोई भी activity स्टार्ट होने से के लिए उसके पीछे वाला event completely complete हो जाना चाहिए no event can occur unless all activities leading into it have completed कोई भी event हम यह नहीं कहेंगे कि यह event complete हो चुका है जबतकि सारी activities उससे related हैं वो complete ना हो गयी हो वो सारी complete हो जाएंगी तो हम बहुं बोलें किया था उसमें भी बताया था और यह जो वीडियो है जो मैं आपको बता रही हूं जिसने नहीं देखी है उसका link में description box में डाल दूंगी आप उनको एक बार चेक कर लेना क्योंकि जब तक आप network का starting नहीं पढ़ेंगे तो आपको आगे की video भी समझने आएगे और इसमें प्रोब्लम होगी क्योंकि यह जो भी event activity यह सारी चीजे मैं explain कर चुकी हूं ठीक है अब देखते हैं errors of a network क्या है first one is the cycling or looping error अब देखेंगे first to second जा रहा है second to third फिर third से वापिस जा रहा है तो इसमें क्या हो रहा है कि यह loop बन रहा है पता ही नहीं चल रहा कहां से क्या शु out going है और three हमारा final event है क्योंकि सारे की सारी arrow incoming है ठीक है तो यह हमारे पास cyclic error हो जाएगा यह इसका correction है second one is dangling error dangling error क्या होगा जैसे आपको दिख रहा है 3 to 4 वाली जो arrow है उसके अंदर 3 से 4 में सिर्फ एकी arrow है जो कि उसकी 4 में incoming है यहां से कोई out going arrow नहीं है और जो बाकी arrow है वो भी यहां पर meet नहीं कर रही है इसलिए हम यह भी नहीं बोल सकते कि यह final event है क्योंकि final event तो seven है तो यह इस टाइप का जो event है जो कि मतलब सिर्फ एक ही arrow इसमें out going arrow नहीं है और यह final event भी नहीं है तो इसको हम dangling error बोलते हैं dangling जैसे कि नाम से पता चला जैसे dangling bonds होते हैं दो carbon carbon के बीच में bond है और bond break हो जाता है तो अब carbon मतलब single है उसके साथ में कुछ connection नहीं है जो open point होता है उसका organic में ज्यादतर दिखाते हैं carbon open को ना तो वो dangling bonds है इसी तरीके से यह नाम से पता चला है dangling error की open है तो इसको correct करने के लिए हम क्या करेंगे कि इस तरीके से हमें network को लेना पड़ेगा कि उसकी सारे incoming और outgoing उससे निकले उस network पे एक incoming भी हो उस event पे और एक outgoing भी हो इस तरीके से हमें इसको correct करना पड़ेगा ठीक है कहीं ना कहीं इसको involve करना पड़ेगा उसमें so last one is the wagon wheel error wagon wheel error क्या होता है अब आपको दिख रहा होगा यह wheel की shape में जो मैंने बना रखा है ABC incoming है और DEF जो है वो outgoing error है तो अब आपको इसको देखने से क्या पता चल रहा है कि DEF जो है वो activities कब शुरू होंगे जब ABC तीनों खतम हो चुकी होंगे ठीक है लेकिन यह दिखने मे आसाल लग रहा है कि कोई error तो हुगा नहीं लेकिन actually इसके अदर काफी बड़ा error है अगर आप ध्यान से देखे तो अब इससे तो साफ दिख रहा है कि DEF सिर्फ कब शुरू होगा जब ABC खतम हो चुका होगा लेकिन हकीकत यह नहीं है maybe D जो है वो B और C पर depend नहीं कर रहा हो यह फिर हो सकता है कि F जो है वो सिर्फ B और C पर depend कर रहा हो A पर depend नहीं कर रहा हो मतलब इस टाइप से अब देखो आप correction देखो इसका कैसे किया है मैंने 1st, 2nd, 3rd यह मैंने आपकी जो भी है इवेंट्स लिखे होए है और ABC आपकी activity है ठीक है और DEF वहाँ से outgoing है अब धियान से देखो एक बार मैंने इसको क्या किया dummy बना दिये यह 2 और 3 मैं dummy बना रहा है dummy हम इसलिए use करते है जब हमें उसका correct order नहीं पता होता relationship नहीं पता होती तो अब इसके correction में मैं क्या क्या कर सकते हूँ जैसे 1 से 2 मैंने downward arrow ले दी और 2 से 3 में downward लिया है ठीक है अब अगर धियान से देखे तो D का precedence क्या है सिर्फ A है D से कब start हो जाएगा जब सिर्फ A खतम होने से D start हो जाएगा तो मैंने side में लिखा हुआ है activity and precedence D का सिर्फ क्या है A अब अब ध्यान से देखोगे E, E का क्या क्या है A और B क्योंकि 1 से 2 पे A जो pink color की arrow हो downward है इसका मतलब जो E हो किस-किस पर depend करेगा A और B दोनों पर depend करेग अब आप F का देखोगे तो F का दोनों में downward arrow है तो F किस-किस पर depend करेगा A, B और C तीनों पर depend करेगा ठीक है dummy way मैंने explain किया था यह arrow की direction काफी जादे important होती है अब अगर आप arrow की direction change करोगे तो इससे देखो अब इसमें देखो D जो है हम नीचे से लिखाओ आज एक्चुली मैंने diagram में नीचे से लिखाओ है तो आप ध्यान देखो अब E में देखोगे तो दोनों ही arrow E की side वाले में है तो E A पर भी depend कर रहा है और E B पर भी depend कर रहा है और E C पर भी depend कर रहा है ठीक है क्योंकि इसमें भी arrow उपर की तरफ है इसमें नीचे की तरफ है तो ई दोनों पर डिपेंड करेगा और डी जो है वो सिर्फ और सिर्फ ए पर डिपेंड कर रहा है ठीक है इसमें इस correction वाले में दो cases मैंने आपको बता दी है इसमें एक case और बनेगा arrow की direction चेंज करके वो थर्ड का कोई मतलब भी नहीं बनता तो यह आपके error है dangling error wagon wheel error and cyclic error और यह आपके rules of network थे इसमें रूल्स में कुछ समझाने का नहीं था सिर् रूल्स है तो आपको पता होना चाहिए यह मैंने इसलिए भी डाला कि अब मैं next video में जब भी CPM कराऊंगे उसमें मैंने बोला कि यहां से बाहर गया या फिर यह activity ऐसे गई वैसे गई तो आपको पता होना चाहिए कि यह इसके rules है कि ऐसा ही होगा ठीक है so this is all about this video if you like my video then please like share and subscribe my channel thank you so much